इस वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU की तरफ से एक बड़ी अपडेट आई है, जिसमें आपको ये बताया गया है कि आखिरकार IGNOU ने तकरीबन 16 दिनों बाद दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन के रिजल्ट का एक नया अपडेट पब्लिश कर दिया है। और आज मैं आपको इसी के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिए। और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। रिजल्ट चेक करने के लिए आपको इस वाले पोस्ट पर आना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और यहाँ पर आने के बाद आप नीचे करेंगे तो एग्जाम का रिजल्ट चेक करने के लिए ये आपको लिंक मिल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा, जहां से आप रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। इससे पहले का जो अपडेट था वो था आपका 3 जनवरी का, और IGNOU ने 20 जनवरी के डेट में दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन के रिजल्ट का चौथा अपडेट पब्लिश कर दिया है। लेकिन ये जो चौथा अपडेट आया है इसकी मैं आपको सच्चाई बताता हूँ कि यहाँ पर मुझे क्या देखने को मिला। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर तो 19 जनवरी लिखा हुआ है, यानी कि 3 जनवरी के बाद 19 जनवरी तक जितने भी बच्चों का पेपर चेक हुआ है उनका रिजल्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और उन सभी रिजल्ट को जो है 20 जनवरी के डेट में पब्लिश किया गया है। और यहाँ पर मैंने पिछले एक घंटा में तकरीबन 300 से भी ज्यादा इनरोलमेंट नंबर को डाल डाल करके रिजल्ट चेक किया और यहाँ पर ज्यादातर में मुझे यानी कि तकरीबन सभी में मुझे इनरोलमेंट नंबर नोट फाउंड ही देखने को मिला। तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताना कि ये जो चौथा अपडेट आया इसमें आपके एक भी सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है या फिर नहीं आया है। मैंने तो यहाँ पर बहुत सारा रिजल्ट देखा, मुझे यहाँ पर किसी भी स्टूडेंट्स का इस वाले यानी कि चौथे अपडेट में किसी भी नए सब्जेक्ट का रिजल्ट देखने को नहीं मिला। यहाँ पर मुझे सिर्फ पुराना ही अपडेट देखने को मिला है, जो कि 26 दिसंबर 2023 का देखने को मिला है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप भी अपना अपना रिजल्ट चेक कीजिए और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आज आपके किसी भी सब्जेक्ट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है या फिर नहीं। अगर आपका किसी भी सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है और अगर आपको पासिंग नंबर के बारे में नहीं पता है कि एग्जाम में पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए, तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने प्रोग्राम वाइज पासिंग नंबर के बारे में बता रखा है। फिलहाल चौथा अपडेट आ चुका है, जिसका आप सभी जो है काफी दिनों से इंतजार कर रहे थे, तो आप अपना अपना रिजल्ट चेक कीजिए। और अगर आज भी आपका रिजल्ट नहीं आया है, यानी कि एक भी सब्जेक्ट का रिजल्ट अभी तक आपका नहीं आया है, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अभी काफी सारे अपडेट आने वाले हैं। हो सकता है कि जो अगला अपडेट आए उसमें आपका रिजल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। तो उसके लिए आपको करना यह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है, ताकि जैसे ही नया अपडेट आओ तो मैं तुरंत से वीडियो बना करके आपको दे दूं और आपको तुरंत से ही पता चल जाए। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।